Good morning class third. How are you all? I hope you all are good. I am Manisha, Hindi faculty. Welcome to Hindi Reader online classes. Students, आज हम हिंदी रीडर का पाठ बारह एकता की शक्ति की कहानी के बारे में पढ़ेंगे। एकता की शक्ति से क्या होता है, कैसा लाभ होता है, आज हम उसके बारे में जानेंगे। तो सभी बच्चे जल्दी से अपनी बुक ओपन कीजिए। हिंदी रीडर चैप्टर ट्वेल्व, एकता की शक्ति कहानी। रीडिंग टाइम। एक बार की बात है, एक बहेलिया था जो चिड़ियों को पकड़कर बाजार में बेचता था। क्या करता था वह? चिड़ियों को पकड़कर बाहर बाजार में बेचता था। बहेलिया मतलब शिकारी। क्या होता है? शिकारी। चिड़ियों को, कबूतरों को पकड़ने वाला, जाल बिछाकर। एक दिन ऐसे ही चिड़िया को पकड़ने जंगल में जा रहा था। कहाँ जा रहा था? जंगल में जा रहा था। रास्ते में उसने देखा कि बहुत सारे कबूतर बिखरे हुए दानों को चुग रहे हैं। और उसने कबूतरों को देखा और वह क्या कर रहे थे? कबूतर दाना चुग रहे थे। वह एक पेड़ की आड़ में खड़ा होकर सोचने लगा, आज तो कितने सारे कबूतर एक जगह पर मिल गए हैं। क्या सोचा उसने कि आज कितने सारे कबूतर एक जगह पर मिल गए हैं, यदि आज ये पकड़ में आ गए तो वारे न्यारे हो जाएंगे। उसने क्या सोचा कि अगर ये सारे कबूतर पकड़ में आ गए तो मेरे पास बहुत सारे पैसे आ जाएंगे, मैं बहुत क्या बन जाऊंगा, धनवान बन जाऊंगा। इतना सोचकर पेड़ के पीछे से वह निकला और उसने अपना बड़ा जाल कबूतरों पर फेंक दिया। कुछ कबूतर तो पंख फड़फड़ाकर उड़ गए। कुछ कबूतर तो अपने पंखों को फैलाए और उड़ गए और कुछ उस जाल में फंस गए। दूर पेड़ पर एक कौवा बैठा यह सब देख रहा था। कौवा यह सब देख रहा था। वह उड़ता हुआ आया और उस जाल में फंसे कबूतरों से बोला। वह उड़ता हुआ आया कौवा और उस जाल में फंसे हुए कबूतरों से बोला, यदि तुम सब मिलकर जोर लगाओगे तो तुम आज़ाद हो जाओगे। क्या हो जाओगे तुम? आज़ाद हो जाओगे। उनमें से एक कबूतर ने पूछा, वह कैसे?
तो कोए ने कहा कि तुम सब मिलकर ज़ोर लगाओ, क्योंकि एकता में क्या होती है? शक्ति होती है। अगर तुम सब मिलकर ज़ोर लगाओ और जाल को अपने साथ लेकर उड़ जाओ गे तो तुम क्या होगे? इस शिकारी के जाल से बच जाओगे। और जहाँ तुम्हें चूहे दिखें वहाँ उतर जाना, चूहे तुम्हारे जाल को काट देंगे। कोए की बात कबूतर को समझ में आ गई। क्या आई? कोए की बात कबूतर को समझ में आई। अभी बहेलिया मतलब शिकारी जाल सहित कबूतरों को पकड़ने वाला ही था कि कबूतरों ने ज़ोर लगाया और जाल के साथ उड़ने लगा। क्या करने लगा वह? जाल के साथ उड़ने लगा। बहेलिया यह देखकर, शिकारी यह देखकर क्या रह गया? हक्का बक्का रह गया। उसने क्या सोचा? उसने क्या सोचा था और क्या हो गया? वह उनको देखकर हक्का बक्का रह गया, मतलब हैरान हो गया। उसने सोचा था कि सभी कबूतर आएँगे तो उसके पास बहुत सारे पैसे हो जाएँगे कबूतरों को बेचकर, लेकिन वे कबूतर तो उसके हाथ में एक ना आया और सारे कबूतर जाल समेत ही उड़ गए। कबूतर उड़ते उड़ते जंगल की तरफ़ जाने लगे तो रास्ते में उन्हें नदी के किनारे चूहे दिखाई दिए। उन्हें क्या दिखाई दिए? नदी के किनारे चूहे दिखाई दिए। कबूतर धीरे धीरे नीचे उतर गए। चूहों ने जब कबूतरों को जाल में फंसे देखा तो दौड़ते हुए आए और जाल को अपने नुकीले दांतों से काटने लगे। क्या करा चूहों ने? उनके जाल को काट दिया और उनकी जान बचाई। देखते ही देखते सारे कबूतर आज़ाद हो गए। बड़े कबूतर ने कहा, इसे कहते हैं एकता में कितनी शक्ति होती है। अगर हम हिम्मत ना करते और हिम्मत हार जाते तो आज हम उस शिकारी के जाल में फंस जाते, लेकिन हमने क्या किया? एक साथ मिलकर ज़ोर लगाया, एक साथ मिलकर अपनी शक्ति दिखाई, तो आज हम क्या हो गए? उस शिकारी के जाल से आज़ाद हो गए। हमारे जीवन में कितनी ही बड़ी कठिनाई क्यों ना आ जाए, हम एकजुट होकर उन कठिनाइयों पर विजय पा सकते हैं। जैसे कबूतरों की एकता ने उन्हें स्वतंत्र कर दिया। क्या हुआ? कबूतरों की एकता ने उन्हें कैसे कर दिया? स्वतंत्र कर दिया। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि एकता की शक्ति से बड़ी से बड़ी मुसीबतें भी आसानी से हल की जा सकती हैं। एकता में कैसी होती है शक्ति? बहुत ताकत होती है, सभी मुसीबतें हल हो जाती हैं। शब्द संपदा। आपको यह चैप्टर समझ आया, कहानी एकता में शक्ति? ओके, अब क्या है शब्दार्थ टाइम। बहेलियाँ मतलब शिकारी, चुग मतलब चुगना, हक्का बक्का, हक्का बक्का मतलब हैरान, इसका मतलब क्या लिखेंगे आप? हैरान हो जाना। स्वतंत्रता मतलब आजाद, वारे न्यारे मतलब उन्नति होना। शब्दार्थ आप अपनी नोटबुक में नीट एंड क्लीन वॉक करेंगे। ओके, सोचो और बताओ। बहेलियाँ, बहेलिया चिड़िया पकड़कर क्या करता था? चिड़ियों को पकड़कर वह बाजार में बेचा करता था। एकता में क्या होती है? एकता में शक्ति होती है। थर्ड क्वेश्चन, कबूतरों के जाल को किसने काटा? चूहों ने। किसने काटा? चूहों ने। कोए ने कबूतरों को क्या सलाह दी? कोए ने कबूतरों से कहा, यदि तुम एक साथ मिलकर जाल को लेकर उड़ जाओगे शक्ति लगाकर, तो तुम सभी शिकारी से, शिकारी के जाल से आज़ाद हो जाओगे। चूहों के दांत कैसे थे? नुकीले। कैसे थे? नुकीले। ओके, चेंज your page. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों से लिखो। बहेलिया चिड़िया को पकड़कर क्या करता था? बेचता था। कबूतर क्या कर रहे थे? दाना चुग रहे थे। इतने कबूतरों को एक साथ देखकर बहेलिया क्या सोचने लगा? इनको पकड़कर बहुत पैसे कमाएगा। फोर्थ, कोए ने कबूतरों से क्या कहा? एक साथ उड़ जाने के लिए कहा। कबूतरों को जाल से किसने छुड़ाया? चूहों ने। किसने छुड़ाया? चूहों ने।
सही उत्तर चुनकर लगाइए। दाना कौन चुग रहे थे? कबूतर। बहेलिए ने कबूतरों पर क्या फेंका? पैसे, जाल या डंडा? आंसर जाल। कबूतरों को उपाय किसने बताया? चूहे ने, नो, कोए ने या शेर ने? कोए ने। आंसर कोए ने। शक्ति किसमें होती है? बेईमानी में, नो, एकता में या चोरी करने में? एकता में। किसमें होती है शक्ति? एकता में। जाल को किसने काटा? चूहे ने। किसने काटा? चूहे ने। स्टूडेंट्स, हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन आंसर्स आपको पीडीएफ फाइल में मिलेंगे। ओके, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर्स के साथ। तब तक के लिए bye all of you.